एक दौर हुआ करता था कि इजरायली पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर Netanyahu का बड़ा ज़ोर हुआ करता था। Netanyahu बहुत ज़्यादा वहाँ पर पॉपुलर था और जब भी इलेक्शंस होते थे ये तकरीबन तय होता था कि Netanyahu ही जीतेगा। लेकिन आज ये शख्स एक लायबिलिटी से ज़्यादा कुछ भी नहीं Israel के ऊपर। और बल्कि मैं आपको आज हार्ट्स के अंदर, हार्ट्स उनका बड़ा न्यूज़ आउटलेट है, उसके अंदर अगर आप ओपिनियन देखें तो आप हैरान हो जाएंगे। वो कह रहे हैं कि इसको निकालो, अगर इसको नहीं निकाला आपने तो ये Israel को ज़बरदस्त कर देगा। हार्ट्स कह रहा है कि Netanyahu must be politically destroyed और Israel will go down with him. हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। कुछ इस तरह का हिसाब किताब हो गया है Israel और Netanyahu का। वो कह रहे हैं निकालो इसको। अच्छा, इसकी कई वजूहात हैं। ये इतना ज़्यादा बदजिन क्यों हो गए Netanyahu से? खुद की पार्टी उसकी बदजिन हो गई है। इसका जो इकोनॉमिक मिनिस्टर है वो इसको ज़बरदस्त करके लिक्विड पार्टी को लीड करने के चक्कर में लगा हुआ है और अमेरिकन बैकिंग उसको हासिल है। ऐसी रिपोर्ट्स छपती रही हैं इजरायली मीडिया के अंदर। तो ये क्यों इतना ज़्यादा इसके ख़िलाफ़ बदजिन हो गए हैं? क्योंकि इसने बहुत सारे डिसीशंस रिसेंटली ऐसे लिए हुए हैं जो कि एक्सट्रीमली अनपॉपुलर थे, और अब जो उसने कल हरकत की है वो बड़ी ही अजीब व गरीब किस्म की है। आपको याद होगा कि ये जो Yemen के houthi हैं, इन्होंने रिटालिएटरी कार्रवाइयाँ शुरू कर रखी हैं Israel के ऊपर। Hamas के ख़िलाफ़ जो जंग हुई है तो Hamas, Yemen के houthi, Hezbollah, ये सारे एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस का हिस्सा हैं जिसको Iran की बैकिंग हासिल है। तो यमनियों ने भी Israel के ख़िलाफ़ जंग स्टार्ट कर रखी है। अब इस पे Yemen ने पहले तो इनके ऊपर मिसाइल मारे, फिर इनके जहाज़ों के ऊपर मिसाइल मारने लगे, फिर इनके जहाज़ों को किडनैप करना शुरू किया, उन्होंने हाईजेक करना शुरू कर दिया। अब Yemen ने कल ये बड़ा अनाउंसमेंट किया है कि दूसरे मुल्कों के जहाज़ भी जो Israel की तरफ जा रहे होंगे उनको हम ज़बरदस्त कर देंगे, उनको हम स्ट्राइक करेंगे। जो दूसरे मुल्कों से Israel जा रहे होंगे या Israel से दूसरे मुल्क आ रहे होंगे, उन तमाम जहाज़ों को हम टारगेट बनाएंगे, क्योंकि इन्होंने Gaza वालों की पानी, खुराक, मेडिसिन्स बंद करके रखे हैं, तो इनको भी कोई हक नहीं पहुंचता कि इनके मुल्क के अंदर ये सारी चीज़ें अवेलेबल हों। अब इस पे Netanyahu ने पहले तो अमेरिका को कहा कि मेरा मसला हल करें, मुझे बचाएं Yemen के हूथियों से। तो उस पर अमेरिका ने कोशिश ज़रूर की, लेकिन यहाँ के जो अरब इत्तेहादी हैं वो इस चीज़ के हक़ में नहीं है कि Yemen के ख़िलाफ़ अमेरिका लड़े, क्योंकि वो नहीं चाहते कि ये जंग एस्केलेट हो, बढ़े, वो नहीं चाहते। तो इस पर अमेरिका को इत्तेहादी नहीं मिल रहे ना इस रीजन के अंदर। तो ऐसे में Netanyahu ने अमेरिका को कहा है कि अगर आप इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करेंगे तो मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, मैं कर दूंगा। ये जो Gaza वाली जंग है, इसको मैं बढ़ा के Yemen तक लेकर जाऊंगा। आज उसने अमेरिकन को बता दिया हुआ है, एक तरह से ऐलान कर दिया उसने जंग का कि मैं Yemen के ख़िलाफ़ लड़ूंगा। फॉक्स न्यूज़ ने रिपोर्ट किया है कि Netanyahu tells Biden Israel will act militarily against Yemen's Houthis if US won't. The Iran-aligned group has been harassing Israeli and US forces in the Middle East since the start of its war with Hamas. और CNN ने भी इस पे खबर लगाई हुई है कि Israel ready to act against Houthi rebels if international community fails to, National Security Advisor says. और वो कह रहे हैं हम तो दुनिया को टाइम दे रहे हैं, हम तो इनको देख रहे हैं दुनिया क्या करती है, क्योंकि ये आलमी मसला है। नाउ ये भी बड़ी एक शातराना सी चाल है, क्योंकि ये आलमी मसला नहीं है, ये बायलैटरल इशू आप कह सकते हैं Yemen और Israel के दरमियान। हौथियों ने अभी तक किसी दूसरे मुल्क के शिप को टारगेट ही नहीं किया, उन्होंने तो इजरायली शिप्स को टारगेट किया हुआ है, किसी और मुल्क के शिप को उन्होंने टच भी नहीं किया, बल्कि कैटेगोरिकली उन्होंने अनाउंस करके रखा हुआ है कि किसी और मुल्क के शिप को कुछ भी नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी जो लड़ाई है Israel के साथ है। इसके बावजूद Israel अपने फड्डों को रिजॉल्व करने के लिए पूरी दुनिया को यहाँ पर बीच में घसीटने की कोशिश करते हुए कह रहा है। उनका जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है, उनके अल्फाज मैं आपको दिखाता हूँ, CNN को कोट करता हूँ, वो कह रहा है कि Israel is giving the world some time, world को कुछ टाइम दे रहे हैं, दुनिया को, to organize in order to prevent this, but if there isn't to be a global arrangement because it is a global issue, we will act in order to remove this naval siege. हम अपने जहाज़ों को बचाने के लिए red sea में कार्रवाई करेंगे। red sea में ये किस तरह कार्रवाई करेंगे? बहुत सारे मुल्कों का समुंदर बीच में आता है और बहुत margin of error is very narrow actually. यहाँ पे इतनी ज़्यादा आपके पास टेरिटरी होती नहीं है खेलने के लिए। मुख्तलिफ़ मुल्कों के एज I said समुद्री बॉर्डर्स हैं, यहाँ पे उनके अंदर घुस नहीं सकते। इंटरनेशनल वाटर्स की यहाँ पे अगर आप देखें तो पट्टी सी है, छोटी सी, बहुत ही कम है, बल्कि ना होने के बराबर है। यहाँ पे इतनी ज़्यादा वन ऑन वन लड़ाई यहाँ हो नहीं सकती Yemen के साथ। ज़्यादा से ज़्यादा मिसाइल मारे जा सकते हैं, ये हो सकता है, लेकिन उसके रिस्पांस में फिर ये भी यमनी भी ऑल आउट चले जाएंगे और ये यहाँ से मुकम्मल फ्रंट खोल देंगे। तो ये जो जंग है ये कंटेन होने की बजाय मज़ीद फैल जाएगी। ऑलरेडी hezbollah वाले फ्रंट से Israel के ऊपर ताबड़तोड़ हमले रोज़ाना हो रहे होते हैं, यहाँ से भी मतलब तेज़ी हो जाएगी, हमलों के अंदर तेज़ी आ जाएगी ग़ालिबन। इसीलिए इजरायली कह रहे हैं कि इसको ज़बरदस्त करना पड़ेगा, वरना ये खुद भी डूबेगा, हमें भी डुबाएगा। देखें ना, हार्ट्ज ने क्या खबर लगाई हुई, ऐसे ही तो नहीं चीख रहे हैं ना इजरायली माहिरीन, इन्हीं हरकतों की वजह से चीख रहे हैं। हार्ट्ज कह रहा है कि Netanyahu must be politically destroyed और Israel will go down with him. अच्छा, राइटर्स ने भी खबर लगाई हुई है कि Israel pressure to end war inconsistent with support for eliminating Hamas. हमारे ऊपर ये जो दबाव डाला जा रहा है कि आप जंग बंदी करें, ये दबाव उस ऑब्जेक्टिव के ख़िलाफ़ है जो कि हमने अपने ऊपर लाजिम कर लिया हुआ है कि जी Hamas को ज़बरदस्त करना है, तो ये प्रेशर हम नहीं लेंगे, जंग अभी ख़त्म नहीं करेंगे जब तक Hamas ख़त्म नहीं हो जाती। अब Hamas को ये जब ख़त्म करेंगे तब करेंगे, लेकिन इस बीच आप देखें कितने मज़ीद फ्रंट Israel के लिए ऑलरेडी खुल गए हैं। सबसे ज़्यादा डेंजरस मेरे ख्याल से ये वाला है, ये जो red sea वाला है, क्योंकि यहाँ पर red sea वाले फ्रंट से एक पूरी की पूरी मार्केट है जो कि कट ऑफ हो जाती है। ये जो एशिया की और India, चाइना और ये इन मुल्कों की जो मार्केट है Israel की, वो सारी की सारी कट ऑफ हो जाती है अगर होती यहाँ तक बंद कर देते हैं उनकी एक्सेस को। अच्छा, Hamas वालों ने welcome किया है, ये जो Yemen के हौथियों ने अनाउंसमेंट की है कल कि भाई हम हर इजरायली शिप को, चाहे वो दूसरी मुल्कों की नेशनलिटी का क्यों ना हो, लेकिन अगर Israel जाएगा तो उसको टारगेट करेंगे। इस पे Hamas ने welcome किया है और Hamas ने उनका शुक्रिया अदा किया है कि आप जो काम कर रहे हैं वो बड़ा ही बढ़िया कर रहे हैं, ज़बरदस्त कर रहे हैं, it will be helpful for us। और उन्होंने इनको शाबाश एक तरह से दी हुई है कि ये जो स्टेप्स हैं वो Israel को फाइनेंशियली और मिलिटरली कंटेन करने में हेल्पफुल होंगे। आखिर में ये चीज़ भी क्लियर कर दूं कि जो bab el mandeb पे लड़ाई करने का Israel एक बातचीत कर रहा है ना कि यहाँ पे लड़ाई स्टार्ट करें bab el mandeb पे, ये इतना आसान होगा नहीं Israel के लिए। मतलब ऐसा नहीं कि आपने बोला और यहाँ पे लड़ाई शुरू हो गई, ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दुनिया की बहुत सारी फोर्सेस ऐसी हैं, बड़ी कुव्वत हैं। इसमें रशिया भी है, इसमें चाइना भी है, इसके अंदर यूरोप की कुछ फोर्सेस भी हैं। उनके जहाज़ जो हैं एनर्जी के और ट्रेड के जहाज़, वो bab el mandeb से गुजर रहे होते हैं। तो ऐसा हो नहीं सकता कि Israel अपने बलबूते पे रातों रात अमेरिका की मर्ज़ी के बिना और उनकी हेल्प के बिना यहाँ पे जंग छेड़ दे। It is not possible. ऐसा करने के लिए Israel को एक तो अमेरिका की और यूरोप के बहुत सारे मुल्कों की अप्रूवल चाहिए होगी, लेकिन क्या वो इतना बड़ा रिस्क लेंगे कि अपने जो समुद्री उनके जो ट्रेड का जो सारा का सारा जो सिस्टम है वो बना ही यहाँ से हुआ। ये देखें ना, आईमेक जो बना रहे थे वो क्या बना रहे थे, India middle east corridor, इसीलिए बना रहे थे कि इनको ख़तरा था कि यहाँ से bab el mandeb block हो सकता है, यहाँ पे ईरानियन बैक्ड हौथीज बैठे हुए हैं। तो आईमेक का एक मकसद ये भी था bab el mandeb को बाईपास करना, लेकिन वो नहीं हो सका। और इस वक्त ये मेन ट्रेड रूट है, इसमें दुनिया जो है वो Netanyahu को गड़बड़ स्टार्ट करने नहीं देगी। और हौथियों ने ये बड़ा स्मार्ट कार्ड खेला हुआ है कि हम किसी के शिप को टच भी नहीं करेंगे, हम सिर्फ Israel की शिप को यहाँ पे ज़बरदस्त करेंगे।